नमस्कार, ग्लिट्ज़ डॉट इन में आपका स्वागत है। राज्यसभा चुनाव में अपने उम्मीदवार भीमराव अंबेडकर की हार के बाद लखनऊ में बीएसपी सुप्रीमो मायावती के पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ बैठक जारी है। बैठक से पहले उन्होंने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि सपा और बसपा का गठबंधन स्वार्थपूर्ण नहीं है, बल्कि बीजेपी को रोकने के लिए महागठबंधन है। अपने बयान में मायावती ने बीजेपी पर प्रहार करते हुए कहा, साढ़े चार साल की सरकार के दौरान बीजेपी ने सिर्फ ड्रामा किया, खासकर दलितों को लेकर। मोदी जी ने मन की बात में बी आर अंबेडकर के लिए बोला था, लेकिन उनकी मानसिकता बाबा साहेब के बिल्कुल विपरीत है, जिसके खिलाफ वे खड़े हुए थे। वही वजह है कि बीजेपी आरएसएस पिछले कई दशकों तक सत्ता से बाहर रही थी। उन्होंने आगे कहा, वे लोग अंबेडकर का नाम जपते हैं, लेकिन उस कैटेगरी से जो आते हैं उन पर अत्याचार करते हैं। उन्होंने कहा कि बीएसपी एसपी का संगठन स्वार्थपूर्ण नहीं है, बल्कि ये बीजेपी के कुशासन के खिलाफ है। मायावती ने यह भी कहा कि हम बीजेपी को सत्ता में आने से रोकेंगे, मेरे लोग उनके भड़काने से नहीं भड़केंगे। बीजेपी सपा बसपा को लेकर अनर्गल बयानबाजी करते रहते हैं, लेकिन इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बताया जा रहा है कि मायावती अपने वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक खास होगी। माना जा रहा है कि इस बैठक में मायावती बसपा के ऑर्डिनेटर्स से सपा बसपा संगठन का फीडबैक जानेगी। इससे पहले राज्यसभा चुनाव में बीएसपी प्रत्याशी भीमराव अंबेडकर की हार के बाद से ही बीएसपी और एसपी का गठबंधन टूटने के कयास जताए जा रहे थे, लेकिन खुद मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए साफ किया कि परिणाम में बीएसपी एसपी के गठबंधन पर असर नहीं पड़ेगा। साथ ही यह भी कहा जा रहा है कि दोनों पार्टियां आने वाले लोकसभा चुनाव में यूपी की तमाम सीटों पर संयुक्त रूप से अपने उम्मीदवार उतार सकती हैं। माना जा रहा है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में एसपी और बीएसपी प्रदेश की आधी आधी सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार सकती है, लेकिन सीटों का बंटवारा कैसे होगा, ये दोनों ही पार्टियों के लिए एक बड़ी चुनौती होगा। इसके अलावा अगर 2019 के लोकसभा चुनावों का गठबंधन 2022 के विधानसभा चुनाव तक कायम रहता है, ये देखना दिलचस्प होगा कि अपनी अपनी पार्टी के शिखर में बैठे दोनों नेताओं में से कौन सीएम पद पर अपना दावा छोड़ता है। दोनों दलों से जुड़े नेताओं का कहना है कि एसपी के नेता मायावती को केंद्र की राजनीति का हिस्सा बनाना चाहते हैं और गठबंधन की स्थिति में अखिलेश को टेस्ट लेवल पॉलिटिक्स में रखने का निर्णय हो सकता है। इसके लिए मायावती को लोकसभा के चुनाव में ज्यादा सीटें भी दी जा सकती हैं।
Hi, my name is Sukhvinder Singh and you are watching me on Glibs.in.
Hi, namaste. This is Neha Bagga and you're watching Glibs News.
या हाय, मैं हूं मनु पंजाबी, आपका दोस्त, आपका होस्ट। आप देख रहे हैं ग्लिप्स चैनल मेरे साथ। So keep watching, love you guys.
Hi, I'm Alok Narula.
और मैं हूं अंशु नरूला और आप
आप देख रहे हैं Glibs News.
For more information, log on to www.glibs.in.